अपडेट्स कॉंसलिंग ठीचिंग यहाँ मिलेगा सब स्टुडेंस जिस प्रिज द बेल आइकन और सब्सक्राइब महमना एजुकीशन हाब बनारा सिंदु निवर्सिटी ने अपने एड्मिशन मिनिममम कटफ क्रैटेरिया को साल 2019 से लागू किया है जिसमें यह बताया कया है कि अनारक्षित वर्गों यानि कि अन्रजब केटेगरी के अंदर जितने भी छात्र छात्राएं आते हैं उनको सभी कोर्सिस में एंटरंस एग्जामिनेशन में कमसे कम 35 परसेंट थर्डिफाईप परसेंट मार्क्स की अवश्यक्ता है वहीं आरक्षित वर्गों को कम से कम 25% मार्च लाना जरूरी है इसके बाद ही उनका अड्मिशन में रैंकिंग और बाकिष यह दी जाएंगी ऐसा भी कहा गया था कि भले ही सीटे खाली रह जाए लेकिन ये BHU अपने minimum cut-off criteria को कम नहीं करेगा तो अब ये सवाल बहुत बड़ा है और क्या इसमें बदलाव संभव है हाँ नहीं 50-50 ये बहुत ही बड़ा प्रशन है 6 जून 2019 को एक बड़ी मीटिंग की गई थी जिसमें वाइस चांसलर और कई अलग दूसरी युनिवरसिटी के भी महान प्रोफेशर्स आये थे जिसमें ये निर्ने लिया गया था कि समान्ने वर्ग को 35 अलक्षित वर्ग को 25 अंक जरूरी है 23 नए गोल्ड मेडल भी लागो किये गये थे और उसके अधार पर ये चीज ये बताया गया था कि भले ही सीटे खाली रह जाए लेकिन ये मिनमम कटफ क्राइटेरिया को कम नहीं करेंगे अब मेरे हिसाब से ये कहना अनोचित नहीं होगा कि काशी हिंदोबिश विदाले ने लगभग कोर्सिस के रेजल्ट आउट कर दिये हैं चाहे वो UG हो, PG हो लेकिन एक समय में UG में तो लगभग सभी कोर्सिस में सीटें फुल हो जाएंगी 35 परसेंट और 25 परसेंट में एलेजयलिटी के बाद भी MSC Mathematics में CTN लगभग 100 से जादा है 110 के करीब में है और सिरफ 15 से 20 बच्चे ऐसे हैं जिन होने 35% minimum criteria को पार किया है अब और वो भी बच्चे ऐसे हैं जिनको या तो ICAR में या फिर IAT Jam में उनको admission मिल जाएगा तो इस स्थिति में तो वो जरूर ही BHU को छोड़ कर ICAR के colleges या फिर IAT में जाना चाहेंगे तो क्या इस परिस्थिति में BHU के गणीत विभाग में Masters के लिए MSC के लिए कोई भी admission नहीं होगा और ऐसे और भी एक दो तीन चार ऐसे courses है science के अंदर जहांपे शायद विद्यार थी मतलब बहुत कम संख्या से सीटों से कम संख्या में minimum कटब को पार किया है तो इस स्थिति में क्या विश्व विद्याल है अपने minimum criteria को बदलेगा क्या उसे कम करेगा या अपनी सीटें खाली ही छोड़ देगा ये निर्णे अविश्व विद्याले प्रशाशन के हाथ में है controller of examination और vice chancellor की meeting के बाद में होना चाहिए मेरे हिसाब से क्योंकि ऐसा तो नहीं हो सकता कि किसी विभाग में कोई मास्टर्स का course है और उसमें सीटें खाली है बच्चे पढ़ने के लिए है ही नहीं तो फिर professors किस काम के हैं वहाँ पे आखिर तो बच्चे पढ़ने चाहिए उसमें अगर कोर्स बना है और बच्चों का admission होगा आखिर ये Central University है तो उसमें बच्चे ओभी mathematics जैसा भी सै जो की बहुत ही ज़्यादा मांग पर है जिसमें placements हैं और काफी ज़्यादा reputed भी है इंस्टिट अब साइंस का ये mathematics पिभाग गनित पिभाग तो उसी हिसाब से आप देखते हैं क्या निर्ने देता है बिश्व बिदाले प्रशाषन क्रिप्पैक करके इस वीडियो को माक्सम लोग तक शेयर कीजिए और अगर इस चैनल को पहली बार आप देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लिजिए गोच्ट प्रहेँ अगर में प्रहें हैं धरत बाइब च्टैम्रों है प्रश और बाइब आप टो कि शुट्छ प्रहें लीडेडि़ज ए जर से चैनल में